हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Electrical khajana में। तो दोस्त, सबसे पहले उन स्टूडेंट को हमारी तरफ से कंग्रेचुलेसन और ढेर सारी बधाई जिनका UPPCL में वेरिफिकेशन के लिए शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। तो दोस्त, आज हम आप सबको बताएँगे कि वेरिफिकेशन के प्रोसेस में क्या-क्या चीज़ें होंगी, ठीक। और दोस्त, सबसे बड़ी चीज़ कि आप जिन जो स्टूडेंट सेलेक्ट हैं वो वेरिफिकेशन में क्या-क्या चीज़ें अपने साथ लेकर जाएँ जो कि मस्ट है वहाँ पे ले जाना, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को बताएँगे दोस्त, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, तब प्रत्येक स्टेप को अच्छे से देखिएगा और जितने चीज़ हम बताएँगे उतने चीज़ तो आप पक्का वहाँ पे लेकर जाइएगा। कोशिश करिएगा कि आप अपने सारे डॉक्यूमेंट अपने साथ लेकर जाइएगा, ठीक है। और अपने साथ में किसी अभिभावक या अपने दोस्त यार साथी विश्वसनीय आदमी को ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि सारे डॉक्यूमेंट आपके साथ रहेंगे तो कुछ दिक्कत ना आए, कहीं खोने का डर ना हो। तो दोस्त, इस सेफ्टी के पर्पज़ से आप लोग अपने साथ किसी को ज़रूर ले लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्त, पहले थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं। ये भाई ने कमेंट किया है, तो इनका प्रॉब्लम ये है कि जो वैकेंसी थी वो एक सौ इक्यानवे वैकेंसी थी और 430 कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट हुए हैं जो वेरिफिकेशन के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लखनऊ के, लखनऊ में बुलाए गए हैं, ठीक है। तो दोस्त, प्रॉब्लम ये नहीं है, आप ये ना सोचिए कि 430 वैकेंसी है। हाँ, ये सच है कि वैकेंसी एक सौ इक्यानवे ही थी और सिलेक्शन भी एक सौ इक्यानवे का ही होगा। प्रॉब्लम दोस्त 430 लड़के ओनली बुलाए गए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक। तो इसमें होगा क्या, इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में काफ़ी लड़के छांटे जाएँगे। वो दोस्त किस पर्पज़ से छांटे जाएँगे, जैसे कि जिसके पास डॉक्यूमेंट अब उनका कंप्लीट नहीं रहेगा, कुछ लड़के फर्जी में पकड़े जाएँगे, कुछ लड़कों का डॉक्यूमेंट में कोई दिक्कत होगा, किसी का रिजल्ट में दिक्कत होगा, किसी का मार्कशीट में दिक्कत होगा, किसी का आय जात निवास प्रमाण पत्र में दिक्कत होगा, तो किसी का आधार कार्ड में दिक्कत होगा। तो इस प्रोसेसिंग से दोस्त काफ़ी लड़के छांटे जाएँगे और लास्ट में आपकी ये फाइनल लिस्ट आएगी जिसमें दोस्त आपके ओनली एक सौ इक्यानवे स्टूडेंट सेलेक्ट रहेंगे। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान दीजिएगा दोस्त। और दोस्त एक चीज़ और कहेंगे कि आप लोग अपना डॉक्यूमेंट वेरीफी डॉक्यूमेंट वगैरह बढ़िया से लेकर जाइएगा और कोशिश करिएगा जो भी दिक्कतें हों ये 28 तारीख से जाने से पहले उसको आप लोग सही करा लीजिएगा। जैसा कि आप लोग को बुलाया गया है 28/12/2021 को, तो दोस्त इस डेट से जाने से पहले आप लोग अपना आय जात निवास सारी चीज़ें बना बनवा के बढ़िया से रख लीजिए। और चलिए दिखाते हैं आप सबको क्या क्या चीज़ें वहाँ पे ले जाना मस्ट है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है अवर अभियंता। अवर अभियंता का मतलब होता है दोस्त जेई, जूनियर इंजीनियर की हिंदी में बोलते हैं अवर अभियंता। अवर अभियंता प्रशिक्षु विद्युत के पदों पर अभिलेखों की जांच हेतु अभ्यर्थीगण विज्ञापन की शर्तों के अनुसार निम्न मूल अभिलेख एवं उनकी एक एक स्वयं सत्यापित छायाप्रति के साथ निर्धारित तिथि, समय एवं स्थान पर समयानुसार उपस्थित हों, ठीक।
तो देखिए आपको लेके क्या क्या जाना है, देखिए यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तेरह चीज़ें मेंशन की हुई है। तो चलिए हम प्रत्येक चीज़ को पढ़ते हैं और आप लोग देखिए और बढ़िया से समझिए। तो देखिए पहला जो है आपको ऑनलाइन आवेदन पत्र का प्रिंट आउट सीबीटी परीक्षा हेतु निर्गत प्रवेश पत्र की छाया प्रति ले जाना है। जैसा कि दोस्त आप लोग को ले जाना है, आपका एडमिट कार्ड ले जाना है, जो आपका एग्जाम देने गए थे जो चीज़ ले करके एडमिट कार्ड उसको लेकर जाना है। और जब आप ऑनलाइन कराए होंगे तो उसका एक स्लिप निकला होगा दोस्त, वो स्लिप आपको साथ में ले जाना है, उसका प्रिंट आउट, ठीक। देखिए आप लिख रहे हैं उसका प्रिंट आउट, ठीक। और सेकंड नंबर पे दोस्त आपको ले जाना है हाई स्कूल अंक प्रमाण पत्र ले जाना है। और थर्ड नंबर पे ले जाना है डिप्लोमा अंक प्रमाण पत्र, ठीक है। हाई स्कूल का रिजल्ट, डिप्लोमा का रिजल्ट ले जाना है। चलिए चौथे नंबर पे है आपका जाति प्रमाण पत्र ले जाना है, जो कि देखिए आप लिख रहा है कोष्टक में ओबीसी एनसीएल हेतु दिनांक 31/3/2020 के बाद निर्गत हो। ये कंडीशन, इस, इस कंडीशन पर आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए पाँचवें नंबर पर बात कर लेते हैं। तो पाँचवें नंबर पे आर्थिक रूप से कमजोर श्रेणी ईडब्ल्यूएस हेतु अद्यतन प्रमाण पत्र दिनांक 31/3/2020 के बाद निर्गत हो, मतलब ईडब्ल्यूएस का जो सर्टिफिकेट है उसको भी आपको ले जाना है अगर आप ईडब्ल्यूएस के श्रेणी में आते हैं, ठीक है। तो छठे नंबर की बात कर लेते हैं। जो छठा नंबर है वह है अद्यतन निवास प्रमाण पत्र आरक्षित वर्ग हेतु दिनांक इकतीस तीस इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह के बाद निर्गत। तो आपको निवास प्रमाण पत्र ले जाना है जो कि इकतीस तीन दो हज़ार के दो हज़ार सत्रह के बाद बना हो, ठीक। चलिए नेक्स्ट है आपका नंबर सेवन पे भूतपूर्व सैनिक प्रमाण पत्र यदि लागू हो। तो दोस्त अगर आप के पास कोई सैनिक प्रमाण पत्र है, अगर आप सैनिक फोर्स में हैं या फिर आपके पिताजी बिलोंग करते हैं तो उसका प्रमाण पत्र ले जाना है यदि लागू हो तब। अगर दोस्त आप उस इस चीज़ इस क्षेत्र से बिलोंग नहीं करते हैं तो दोस्त नहीं ले जाना है, कोई मस्ट नहीं है। जब आप इस क्षेत्र से हैं ही नहीं तो आपको ये चीज़ें नहीं ले जानी, अगर आप हैं तो ज़रूर लेके जाइए, ठीक है। चलिए आठवां नंबर की बात कर लेते हैं। तो आठवें नंबर पे दो स्वतंत्रता संग्रामी सेनानी आश्रित प्रमाण पत्र यदि लागू है जिला अधिकारी के हस्ताक्षर से निर्गत। तो दोस्त अगर आप स्वतंत्रता से, सेना, संग्राम सेनानी आश्रित प्रमाण पत्र है तो आप उसको ले जाइए और उस पर दोस्त देखिए सबसे बड़ी बात कि आपके डीएम जी मतलब कि जिला अधिकारी के हस्ताक्षर जरूर होने चाहिए, ठीक है। अगर नहीं है दोस्त तो ये भी मस्ट नहीं है, मतलब कि सातवां भी मस्ट नहीं है, आठवां भी मस्ट नहीं है, ठीक। अब चलिए नौवां क्या है, विकलांगता प्रमाण पत्र शासन द्वारा निर्धारित प्रारूपी में यदि लागू हो। तो आप दोस्त अगर विकलांग हैं तो अपना विकलांगता प्रमाण पत्र ले जाइए और जो कि शासन द्वारा निर्धारित होना चाहिए, और अगर दोस्त नहीं है तो ये भी आपका मस्ट नहीं है, नौवां नंबर भी, ठीक। तो सातवां नंबर मस्ट नहीं है, नौवां आठवां नंबर नहीं है, नौवां नंबर मस्ट नहीं है। अगर आप इनसे बिलोंग करते हैं दोस्त तभी लेकर जाइएगा, अगर आप यहाँ से नहीं बिलोंग करते हैं तो आपको ये चीज़ें नहीं ले जानी, ठीक है। चलिए जो दसवां नंबर है आपका दोस्त, वह है दो पासपोर्ट साइज रंगीन फ़ोटो। दो पासपोर्ट साइज रंगीन फ़ोटो ये आपको ले जाना है या मस्ट है, आप चाहे यहाँ से बिलोंग करते हैं या फिर नहीं करते हैं, ठीक। चलिए ग्यारहवां नंबर है अप्रेंटिस एक्ट 1961 के अंतर्गत अप्रेंटिस पूर्ण करने का प्रमाण पत्र ऐसे अभ्यर्थियों हेतु जिन्हें अप्रेंटिस करने के उपरांत अधिकतम आयु सीमा में छूट एवं अन्य लाभ वंचित है। तो दोस्त आप अगर अप्रेंटिस किए हुए हैं, आपने अप्रेंटिस पूर्ण किया है, आपके पास अप्रेंटिस का मार्कशीट है और आपने अप्रेंटिस लगा करके एग्जाम दिया है, अब जब आप फॉर्म अप्लाई कर रहे थे उसमें आपने डाला है कि आपका अप्रेंटिस पूर्ण है, आप उसमें मार्कशीट दिखाए हैं, यस किए हैं, तो दोस्त उसको उस सर्टिफिकेट को ले जाना मस्ट है। अगर दोस्त आपने वहाँ पे अप्रेंटिसशिप फॉर्म अप्लाई नहीं किया था और आपने अप्रेंटिस नहीं किया है, आप नॉर्मल स्टूडेंट हैं, डायरेक्टली ऐसे एग्जाम दिए हैं, तो दोस्त आप बिंदास जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये उनके लिए है, मतलब ये भी कुल मिलाकर मस्ट नहीं है, ये उन्हीं के लिए कंडीशन फॉलो होगा जो अप्रेंटिस किए रहेंगे, अप्रेंटिस लगा करके एग्जाम दिए हैं, ठीक है। चलिए कंडीशन नंबर बारह है आधार कार्ड अथवा विद्यमान फोटो युक्त पहचान पत्र। दोस्त आपको ये मस्ट है, ये आपको जरूर ले जाना है, ठीक है। बारहवें नंबर पर आधार कार्ड है, ये आपको जरूर ले जाना है, ठीक है। और तेरह नंबर पर अन्य कोई प्रमाण पत्र जो विज्ञापन के अनुसार आवश्यक हो। तो दोस्त यही इसी का हम बात कर रहे थे, इतना चीज़ें तो आपको ले जाना एकदम मस्ट है। अगर आप ये चीज़ें नहीं ले जाएंगे दोस्त तो तुरंत ही आप वहाँ से छांट दिए जाएंगे, ठीक है। तो दोस्त ये तेरहवां नंबर है कि अन्य कोई प्रमाण पत्र जो विज्ञापन के अनुसार आवश्यक हो। तो इसका मतलब यह है कि आपके पास जितनी भी सर्टिफिकेट है भाई, जितनी भी स्पोर्ट्स से लेकर के कुछ भी हो, सारी चीज़ों को लेकर जाइए, क्योंकि दोस्त ये नौकरी वाली बात है, आपकी ज़िंदगी वाली बात है। एक बार यहाँ से सवर गई तो आपकी ज़िंदगी बन जाएगी, ठीक है। तो ठीक है दोस्त, आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर दोस्त थोड़ा सा वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो दोस्त तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर लीजिए। और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम का लिंक है, उस लिंक के माध्यम से हमसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जुड़िए, ताकि आगे आने वाली यूपीएससी से रिलेटेड सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट आप तक पहुँचती रहे। तो ठीक है दोस्त, ठीक है, आज का वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।